हेलो गाइज, मैं ऋषि गुजर आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और यार आपके कृषि पर्यवेक्षक की New vacancy आ गई है गाइज। ये देखिए आपकी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है बीकानेर, इसकी ओर से यार आपकी vacancy है आ गई है। कृषि पर्यवेक्षक की हो गई, इसके अलावा आपकी टीए की हो गई, प्रयोगशाला सहायक की हो गई, वाहन चालक की हो गई, लिपिक ग्रेड सेकंड की हो गई, कई सारी vacancy है, उनके आपके एप्लीकेशन फॉर्म भी start हो गए। तो यार और इनके बारे में अपन डिटेल से जानते हैं। जो बीकानेर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है उसकी ओर से नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है, तो पूरे पद भी जानेंगे, कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, सारा कुछ अपन डिटेल से इस वीडियो में जान लेंगे। तो यार देखिए सबसे पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म की बात बताऊं तो देखिए एप्लीकेशन फॉर्म आपके 30 अप्रैल तक चलेंगे और आज से आपके एप्लीकेशन फॉर्म start हो गए। ऑनलाइन आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे और 30 अप्रैल तक आप है अपना एप्लीकेशन फॉर्म है फिल कर सकते हैं। तो आगे अपन डिटेल से जानते हैं कि कौन कौन सी पोस्ट पे vacancy आई है, कितने पद है। तो यार ये देख सकते हैं पूरा, यहाँ पे देखिए सबसे पहले लेखाधिकारी है, लेखाधिकारी की आपकी एक पोस्ट आई है, लेखाधिकारी की आपकी एक पोस्ट है। इसके अलावा सहायक कुल सचिव की दो पोस्ट है, सहायक अभियंता की एक पोस्ट है, कोच की आपकी एक पोस्ट है जो कि जनरल की है। फिर आती है यार देखिए फार्म मैनेजर यानी तकनीकी सहायक है कृषि में, उसमें देखिए टीए बोलते हैं, तो टीए की आपकी चार पोस्ट आई है। टीए की आपकी कितनी पोस्ट आई है, चार पोस्ट आई है, जिनके लिए एग्रीकल्चर वाले एलिजिबल होते हैं। तो देखिए चार पोस्ट है। अब इसमें दो तो है आपकी जनरल कैटेगरी की, एक आपकी अनुसूचित जनजाति की, एक आपकी ओबीसी की और एक आपकी हो गई क्षेत्रीय आरक्षण में यानी हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में। फिर देखिए नीचे आपकी प्रयोगशाला सहायक यानी लेब असिस्टेंट है, तो लेब असिस्टेंट की भी अपन जानते हैं कि लेब असिस्टेंट की कितनी पोस्ट है बोलेंगे। आगे अपन जो भी योग्यता है वो डिटेल से जानेंगे। तो ये देखिए यार इसकी आपकी टोटल बारह पोस्ट है। लेब असिस्टेंट के लिए कितनी टोटल आपकी बारह पोस्ट है, जिसमें देखिए चार तो जनरल की है, एक आपकी जनरल में ही वो हो गई किसकी, आपकी महिला की। और फिर देखिए जो अनुसूचित जाति की दो पोस्ट है, अनुसूचित जनजाति की एक पोस्ट है और अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी की दो पोस्ट है और एमबीसी की एक पोस्ट है। इसके अलावा ईडब्ल्यूएस की एक पोस्ट है, कितनी है ईडब्ल्यूएस की एक पोस्ट है। फिर बात करते हैं यार कृषि पर्यवेक्षक, तो यार कृषि पर्यवेक्षक की आपकी टोटल चार ही पोस्ट है, कितनी, केवल चार ही पोस्ट आई है यार कृषि पर्यवेक्षक की, जो कि बीकानेर यूनिवर्सिटी में आई है। ये देखिए vacancy है और चार यूनिवर्सिटियाँ बच गई उनमें भी आएगी। पांचों यूनिवर्सिटियों की बात थी तो बीकानेर में तो आ गई, बाकी चारों यूनिवर्सिटियों में भी आएगी। तो आप ऐसा मत सोचिएगा कि यार कृषि पर्यवेक्षक के पद कम है, यार आप प्रिपरेशन करेंगे तो आपको बेनिफिट मिलेगा, आगे आपको जरूर मिलेगा। तो यार इसकी देखिए आपकी टोटल चार पोस्ट है। अब इन चार पोस्टों का भी डिवाइडेशन यहाँ पे दे रखा है, जैसे कि आप देख सकते हैं चार पोस्टों का देखिए एक तो हो गई आपकी अनुसूचित जाति की, एक पोस्ट हो गई आपके अन्य पिछड़ा वर्ग की यानी ओबीसी की, एक पोस्ट हो गई आपके एमबीसी की और एक पोस्ट हो गई आपके ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की। तो यार इनका भी यहाँ पे डिवाइडेशन दे रखा है। आगे देखिए लिपिक ग्रेड जो द्वितीय है उसकी आपकी तीस पोस्ट है, आशु लिपिक है और जो अंग्रेजी में है आशु लिपिक उसकी आपकी नौ पोस्ट है, वाहन चालक की आपकी दो पोस्ट है। तो ये थी यार आपकी डिवाइडेशन दे रखा है टोटल, आप देख सकते हैं कौन कौन सी कैटेगरी वाइज सारा कुछ पोस्टों का। आपकी कृषि पर्यवेक्षक की टोटल चार पोस्ट है और आपकी जो प्रयोगशाला सहायक लेब असिस्टेंट है उसकी भी आपकी बारह पोस्ट है। और आगे अपन डिटेल से जानेंगे इनकी योग्यता कि कौन कौन फार्म अप्लाई कर सकता है। आप बने रहिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा, तभी आपको सब कुछ डिटेल समझ में आएगी। तो देखिए एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में मैंने आपको बता दिया कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑनलाइन फिल होंगे और इसकी जो डेट है तीस अप्रैल है, तीस अप्रैल है। और इसके अलावा आपकी उम्र की बात करें तो देखिए आपकी मिनिमम एज है आप अट्ठारह ईयर के कंप्लीट हो जानी चाहिए, यानी जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे हैं तो उसकी लास्ट डेट जैसे कि अप्रैल है तो अप्रैल तीस अप्रैल तक आपके अट्ठारह ईयर कंप्लीट हो रही है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। कब? तीस, यानी आप जब एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे तो उस तक यदि आप अट्ठारह ईयर के कंप्लीट हो जाते हो तो इसके लिए आप एलिजिबल हो। आगे बात करें तो और डिटेल से देखिए अपन आगे देख सकते हैं। अब एप्लीकेशन फॉर्म की जो आपकी फीस लगेगी फॉर्म भरने की उसकी बात करें तो देखिए सामान्य वर्ग एवं राजस्थान के क्रिमिनल श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग के लिए आठ सौ रुपये। कितने? आठ सौ रुपये। इसके अलावा देखिए नॉन क्रिमिनल श्रेणी के यानी देखिए अति पिछड़ा वर्ग और अन्य पिछड़ा वर्ग ई डब्ल्यू एस है उनके आपके छह सौ रुपये लगेंगे। और आपके जो विशेष योग्यजन हो गए, एस सी एस टी हो गई, जिनके परिवार की जो वार्षिक आय है ढाई लाख से कम है वो हो गए, तो उनके आपके चार सौ रुपये लगेंगे। कितने? चार सौ रुपये। अब आपके यहाँ पे देखिए वेतन दे रखा है कि आपको कितनी सैलरी मिलेगी, तो देखिए लेखाधिकारी है, लेखाधिकारी को मिलेगी उनतालीस हज़ार तीन सौ। अब ये जो आपकी सैलरी दे रखी है, जो आपका परीक्षा काल होता है दो साल का प्रोविजन पीरियड होता है, उसकी सैलरी दी गई है, बाकी बाद में आपकी सैलरी बढ़ जाएगी। यहाँ पे देखिए सहायक कुल सचिव है उसकी भी उनतालीस हज़ार तीन सौ है। बात करते हैं आगे तो देखिए कोच है, कोच की सैलरी भी उनतालीस हज़ार तीन सौ है। और फिर फार्म मैनेजर की बात करें तो फार्म मैनेजर की आपकी सैलरी है छब्बीस हज़ार पाँच सौ। कितनी है? फार्म मैनेजर की आपकी छब्बीस हज़ार पाँच सौ है। प्रयोगशाला सहायक की अट्ठारह हज़ार पाँच सौ है। और कृषि पर्यवेक्षक की आपकी चौदह हज़ार छह सौ रुपये। कितनी है कृषि पर्यवेक्षक की आपकी सैलरी? चौदह हज़ार छह सौ। लिपिक ग्रेड सेकंड है उसकी चौदह हज़ार छह सौ है। और आशु लिपिक जो आपका अंग्रेजी में है उसकी चौदह हज़ार छह सौ है। वाहन चालक की तेरह हज़ार पाँच सौ है। कितनी है वाहन चालक की? तेरह हज़ार पाँच सौ आपकी सैलरी रहेगी। देखिए चयन की प्रक्रिया यानी आपका जो सिलेक्शन होगा वो कैसे होगा, तो देखिए तकनीकी सहायक या फार्म मैनेजर है उसके लिए देखिए आपकी परीक्षा होगी, इसके अलावा आपका इंटरव्यू होगा। क्या? आपकी परीक्षा होगी और फिर आपका इंटरव्यू होगा। किसके लिए? जो तकनीकी सहायक या फार्म मैनेजर है उसके लिए। इसके अलावा देखिए आशु लिपिक और जो आशु लिपिक ग्रेड सेकंड है उसके लिए आपका एग्जाम होगा। और जो अन्य पद आपके बच गए उनके लिए अपन जानते हैं, तो उनके लिए देखिए आपकी जो और पोस्ट बच गए जैसे कि आपकी एग्रीकल्चर सुपरवाइजर हो गई या फिर और जो बच गए उनके लिए जाने, तो देखिए उनके लिए दे रखा है कि यार यदि आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे और यदि ज़्यादा एप्लीकेशन फॉर्म फिल हो जाते हैं तो आपका एग्जाम होगा, जैसे कि आपके कृषि पर्यवेक्षक हो गया या प्रयोगशाला सहायक हो गई और जो भी आपकी ये बच गए ना पोस्ट, तो इसके लिए दे रखा है यहाँ पे देखिए कि यदि आपके एप्लीकेशन फॉर्म ज़्यादा हो जाते हैं तो आपका एग्जाम हो सकता है, अन्यथा आपका है इंटरव्यू के द्वारा ही इनमें आपका सिलेक्शन होगा। किसके द्वारा? आपका इंटरव्यू के द्वारा सिलेक्शन होगा। कृषि पर्यवेक्षक हो गई या फिर आपकी प्रयोगशाला सहायक हो गई, जितने भी बच गई आपका फार्म मैनेजर का एग्जाम होगा। इसके अलावा लिपिक ग्रेड सेकंड है इनका आपका एग्जाम होगा। फार्म मैनेजर का तो आपका इंटरव्यू होगा। बाकी जो कृषि पर्यवेक्षक हो गया या और जो भी ये पद बच गए इनका देखिए आप ये यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करेगा, वो फार्मों को देखेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म ज़्यादा आ जाते हैं तो वो एग्जाम करवा देंगे, अन्यथा वो डायरेक्ट है आपके इंटरव्यू से ही आपका सिलेक्शन कर देंगे। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट बात कि आपको जितनी भी पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना हो, जैसे कि आप मान लो कृषि पर्यवेक्षक के लिए भी अप्लाई करना चाहते हो, प्रयोगशाला सहायक के लिए भी अप्लाई करना चाहते हो या और किसी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो और अप्लाई करना चाहते हो, तो उसके लिए देखिए आपको अलग अलग फॉर्म भरना पड़ेगा। जैसे कि आप ट्वेल्थ एजी से कर रखे हो तो आप कृषि पर्यवेक्षक के लिए एक फॉर्म भर दिए, फिर आप दूसरा फॉर्म भरेंगे प्रयोगशाला सहायक के लिए। तो आपकी जितनी भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो सबके लिए अलग अलग आपको एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल करना पड़ेगा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। बाकी यहाँ पे देखिए पूरी डिटेल और दे रखी है। आगे बात करते हैं यार अपन, देखिए इसकी योग्यता भी जानेंगे कि कौन-कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है। तो ये देखिए यार तीस अप्रैल तक आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब आपके डॉक्यूमेंट्सों की बात करें तो आपकी एक फ़ोटो लगेगी, इसके अलावा आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट और इसके अलावा आपकी जो भी कोई आप मार्कशीट है आपकी, जैसे आपने ट्वेल्थ एज से कर रखी है तो वो मार्कशीट लगेगी, आपका शुल्क आपका जमा होएगा। फिर देखिए आगे ये यहाँ पे दे रखा है आपकी जो योग्यता है, ये देखिए लेखाधिकारी की दे रखी है और असिस्टेंट रजिस्ट्रार की दे रखी है, जो कि इनकी तो यार कुछ अलग ही विशेष योग्यता है। तो अपन बात करते हैं यार एग्रीकल्चर की। तो देखिए एग्रीकल्चर की बात करें तो देखिए टीए है, टीए के लिए देखिए आपके बीएससी एजी होनी चाहिए होनर्स से या फिर हॉर्टिकल्चर से पचास परसेंट अबव, यानी आपकी जो बीएससी एजी है पचास परसेंट से अधिक आपकी डिग्री होनी चाहिए बीएससी एजी से या हॉर्टिकल्चर से, तो आप है टीए के लिए एलिजिबल हो। इसके अलावा आगे बात करें तो प्रयोगशाला सहायक, प्रयोगशाला सहायक है इसके लिए higher secondary equivalent examination with science including agriculture science, यानी आप यदि बारहवीं कर रखे हो साइंस से, इसमें आपका एग्रीकल्चर साइंस भी आ गया तो इसके लिए आप एलिजिबल हो। किससे? लेबोरेटरी के लिए, प्रयोगशाला सहायक के लिए आप एलिजिबल हो साइंस वाले स्टूडेंट, और इसके अलावा आप एग्रीकल्चर भी साइंस में आ गया तो वो एलिजिबल है। आगे देखिए कृषि पर्यवेक्षक है, कृषि पर्यवेक्षक के लिए यहाँ पे दे रखा है कि आप ट्वेल्थ होने चाहिए, ट्वेल्थ पास एग्रीकल्चर से। देखिए कृषि पर्यवेक्षक के लिए आप बारहवीं पास होने चाहिए एग्रीकल्चर से। जो लिपिक ग्रेड सेकंड है इसके लिए दे रखा है बारहवीं पास होने चाहिए। इसके अलावा और भी यहाँ पे काफ़ी सारी इनके लिए दे रखा है, जैसे कि ये कोर्स आपके पास होना चाहिए, काफ़ी सारे इनकी दे रखे हैं यार, आप देख लेना यदि आप किसी के लिए एलिजिबल हो तो। आंसू लिपिक के लिए दे रखा है, ड्राइवर के लिए दे रखा है, ये देखिए आपके पास लाइसेंस होना चाहिए, आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो ये काफ़ी सारी चीज़ें दे रखी है। आप जिसके भी लिए एलिजिबल हो तो आप उसके लिए अप्लाई कर देना। ये सारी कुछ डिटेल आपको समझ में आ गई होगी कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म है start हो चुके हैं और इसकी लास्ट डेट है तीस अप्रैल। बाकी यदि आपका एग्जाम होगा सुपरवाइजर का तो आपका सिलेबस है जो कि अभी अपने कर्मचारी चयन बोर्ड ने एग्जाम करवाया था उसी का सिलेबस रहता है ऐसा ही। यदि थोड़ा बहुत कुछ चेंज भी होता है तो वो हम आपको बता देंगे, लेकिन यार अभी एग्जाम का निश्चित नहीं है कि आपकी कृषि पर्यवेक्षक का एग्जाम लगेगा या फिर आपके इसमें ऐसा दे रखा है कि यार आपका इंटरव्यू से ही सिलेक्शन होगा और यदि ज़्यादा आपके एप्लीकेशन फॉर्म आ जाते हैं तो फिर वो यूनिवर्सिटी डिसाइड करेगी कि आपका एग्जाम लेना है या फिर कैसे आपको प्रोसेस करना है। तो सारा कुछ आपको समझ में आ गया होगा, फीस वीस सारी कुछ डिटेल। बाकी और आप ये pdf ले लेना, मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा टेलीग्राम से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप ले लेना और यार आप अपना फॉर्म है अप्लाई कर देना। तो इतना ही आज की वीडियो में, मिलते हैं फिर किसी और अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।